नमस्कार बच्चों, हम पाठ कबीर की साखियाँ पढ़ रहे थे। आगे के पद पढ़ना शुरू करते हैं। अगला पद है, पखा पखी के कारने सब जग रहा भुलान, निरपख हो होई के हरि भजे सोई संत सुजान। पेंसिल लेकर के आप इनके अर्थ भी साथ में लिखते जाइए। मैं इन शब्दों के अर्थ आपको बता रही हूँ। पखा पखी का अर्थ होता है पक्ष विपक्ष, कारने यानी कारण, जग माने संसार, भुलान का मतलब होता है भूला हुआ। तो कबीर दास जी कहते हैं कि पखा पखी का मतलब है पक्ष विपक्ष। उनका कहना है कि सारा संसार पक्ष विपक्ष के फेर में पड़ गया है, यानी कि लोग तर्क वितर्क देते रहते हैं और इसके कारण पूरा जग जो है वो एक भूल भुलैया में खोया हुआ है, है ना। निरपख होई के हरि बजे, हरि भजे, जो व्यक्ति निरपक्ष होकर के हरि का भजन करता है, यानी कि परमात्मा का भजन करता है, सोई संत सुजान। सुजान का अर्थ है ज्ञानी। वही संत जो है वो ज्ञानी है जो निरपक्ष होकर के भगवान का भजन करता है, पक्ष विपक्ष के फेर में नहीं पड़ता है। वही व्यक्ति जो है वो ईश्वर के निकट जा पाता है, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें भूल भुलैया यानी कि हमें मार्ग से भटकाने का काम करती हैं, उनमें हमें नहीं पड़ना है और पक्ष विपक्ष का साथ देते हुए हमें अपने मार्ग से विचलित नहीं होना है। हमको सिर्फ निरपक्ष होकर के भगवान का भजन करना है, तभी हम जो है वो सही संत कहलाएंगे। सही संत वही व्यक्ति होता है जो पक्ष विपक्ष के फेर में न पड़कर सच्चे मन से भगवान की भक्ति करे। आगे देखते हैं, अगला पद है, हिंदू मुआ राम कही मुसलमान खुदाई, कहे कबीर सो जीवता जो दोहू के निकट न जाई। अब कह रहे हैं जो कबीर दास जी हैं, उन्होंने हिंदू और मुसलमान के भेदभाव को यहाँ पर व्यक्त किया है कि किस तरह से भेदभाव फैला हुआ है। जो हिंदू है वो कहता है राम राम, है ना, राम के नाम से अपनी भावनाओं को प्रबल करता है, और मुसलमान क्या करता है, खुदा के नाम से उसे प्रचलित करता है। तो उनका ये कहना है कि नाम के पीछे न पड़ करके जो व्यक्ति राम और खुदा के नाम में न पढ़ करके जो असली चीज़ को पकड़ता है है ना? उनका कहना है कि हिंदू जो है वो राम का नाम लेकर के पूरी ज़िंदगी भर रटते रहते हैं और अंत में मृत्यु को प्राप्त होते हैं। मुसलमान खुदा खुदा कह करके जीवन के अंत तक चलते रहते हैं, पर दोनों ही ईश्वर को प्राप्त नहीं कर पाते। क्यों नहीं कर पाते? क्योंकि वो सिर्फ़ नाम के पीछे भागते हैं, उसके असली उद्देश्य को समझ नहीं पाते। वे आपसी भेदभाव में पड़ करके कट्टरता को जन्म देते हैं, जो कि एक धर्म के लिए बहुत ही बुरी चीज़ है। आगे वो कहते हैं कि वास्तव में वही व्यक्ति जीवित है, कहे कबीर सो जीवता। कबीरदास जी का कहना है कि जीवित वही है जो दोहू के निकट न जाए, यानी कि दोनों के निकट ही नहीं जाता। कौन दोनों? सिर्फ़ नाम, सिर्फ़ राम और खुदा के नाम के पीछे न भाग करके उनके असली महत्व को समझ करके, धर्म के असली पक्ष को समझ करके भगवान की भक्ति में लीन रहता है, वो ही जो है वो असली जीवित मनुष्य है। सिर्फ़ नाम के पीछे भटकने से कुछ नहीं होता। इसका आशय क्या है कि भगवान राम और खुदा दोनों ही कहने में तो अलग हैं, लेकिन असली में वो एक ही है है ना? मानवता के लिए एक ही परमात्मा है, वो भले ही अलग अलग नामों से पुकारा जाए, लेकिन वो उसमें कोई भेदभाव नहीं है, परमात्मा सबका एक है। ये कहना है कबीर दास जी का, है ना? आगे पढ़ते हैं, अगला पद है, काबा फिरी काशी भया, रामई भया रहीम, मोट चून मैदा भया, बैठी कबीरा जीव, है ना? पहले आप सबसे इनके शब्दों के अर्थ लिख लीजिए। काबा क्या है? मुस्लिमों का पवित्र स्थान है, तीर्थ स्थान है। जैसे हमारे तीर्थ स्थान है, आप जानते ही होंगे, उसी प्रकार मुस्लिमों का तीर्थ स्थान काबा के नाम से प्रचलित है। और काशी क्या है? वो हिंदुओं का तीर्थ स्थान है है ना? मोट का मतलब है मोटा, चून यानी आटा, है ना? अब वो कह रहे हैं कि काबा काबा फिरी काशी भया। उनका ये कहना है कि जब मैं हिंदू और मुसलमान के भेदभाव से ऊपर उठ गया, यानी कि जब उनके नाम के पीछे भाग करके न मैं असली उनके अर्थ को, उनके उद्देश्य को समझ पाया, तो मेरे लिए काबा जो जो तीर्थ स्थान है वो काशी के समान पवित्र हो गया, है ना? और राम का नाम जो है वो मेरे लिए रहीम के समान पवित्र हो गया। उनका ये कहना है कि जब मेरे मन में श्रद्धा उत्पन्न हो गई तो नाम में कुछ नहीं रखा। अगर मैं काबा में बैठा हूँ और मैं काशी का ध्यान करूँगा तो मुझे वहाँ उसके भी दर्शन प्राप्त होंगे, और जब रहीम का ध्यान करूँगा तो मुझे राम के भी दर्शन प्राप्त होंगे, जब मेरे मन में उनके लिए असली श्रद्धा होगी तब। अब उनका कहना है मोट चून मैदा भया। वो कह रहे हैं कि जिसे मैं समझ रहा था मोटा आटा, है ना। देखो आपको अच्छे से मालूम होगा जो आटे की बनी हुई वस्तुएं होती हैं वो थोड़ी सी कम स्वादिष्ट होती हैं बजाय के मैदा के। मैदा जो है वो बहुत महीन आटा होता है और उससे बने हुए व्यंजन हमें ज़्यादा पसंद आते हैं। तो कबीरदास जी क्या कह रहे हैं कि जब मैं मोटा आटा समझ करके उसे खा रहा था, तो जब मैंने असली स्वाद को अपने अंदर महसूस किया तो वो मेरे लिए मैदा के समान स्वादिष्ट हो गया और मैं आराम से बैठ कर के खा रहा हूँ। बैठी कबीरा जीम, जीमना का मतलब होता है खाना, बैठ कर के जीमना, जीमना कहते हैं खाने को। तो वो ये कह रहे हैं कि जब मैंने असली महत्व को समझा तब मुझे मोटे आटे में भी मैदा का स्वाद जो है वो प्राप्त हो गया और मैं आराम से बैठ कर के खा रहा हूँ, है ना। इसका आशय समझ में आया आपको? आशय है कि धार्मिक भेदभाव से जो हम जब ऊपर उठते हैं तब हमारे मन में ये सभी चीज़ें जो है वो समझ में आती हैं हमको कि हिंदू और मुसलमान और जो राम और रहीम, इनके नाम में ही कुछ नहीं रखा, सिर्फ हमें इनके असली अर्थ को समझना है। और तब जब हम अर्थ को समझ लेंगे तो हमारी सारी दुर्भावनाएं दूर हो जाएंगी और हम राम रहीम के भेद में न पड़ करके उसके असली महत्व को समझ पाएंगे। ठीक है बेटा, आगे का लास्ट पद पढ़ते हैं। ऊंचे कुल का जन्मिया जे करनी ऊंची न होए। उनका कहना है जन्मिया का मतलब होता है जन्म लेने वाला, करनी का मतलब है काम। ठीक है, उनका ये कहना है कि जब ऊंचे कुल में कोई व्यक्ति जन्म लेता है, कुल मतलब जैसे जाति मानते हैं ना हम, जैसे ब्राह्मण हुए, क्षत्रिय हुए, तो उनका ये कहना है कि ऊंचे कुल में अगर जन्म तो ले लिया, लेकिन जब काम ऊंचे नहीं होंगे, जे करनी ऊंच न हुई, जब काम हमारे अच्छे नहीं होंगे तो क्या होगा? सुबरन कलश सुरा भरा।
साधु निंदा हुई। उनका ये कहना है कि जब हमारे काम अच्छे नहीं होंगे तो अच्छे कुल में जन्म लेने का कोई फ़ायदा हमें नहीं होने वाला। जिस प्रकार सोने का घड़ा अगर सुबरन कलश, सुबरन का मतलब क्या है? सोना, और कलश का मतलब है घड़ा, वो कह रहे हैं, और सुरा यानी कि शराब, वो कह रहे हैं कि सोने से बने हुए घड़े में अगर शराब भर दी जाए तो वो क्या होता है? साधु लोग ऐसे पात्र की निंदा करते हैं। यानी पात्र का मतलब बर्तन। अगर हम सोने से भरे हुए बर्तन में अमृत रखें तो तो उसकी क्या होती है? वाहवाही होती है। अगर उसमें पदार्थ हमने बुरा भर दिया तो भले ही बर्तन अच्छा हुए तो उससे मतलब सही अर्थ उसका नहीं निकलेगा, मतलब उससे सही चीज़ वो समझ में नहीं आएगी हमको कि सोने के जो पात्र है उसमें अच्छा क्या लगता है? अमृत अच्छा लगता है। उसमें शराब भर देने से क्या होता है? निंदा ही प्राप्त होती है। इसका मतलब ये है कि मनुष्य के, मनुष्य जो है वो अपने कर्मों से महान बनता है, जन्म से नहीं। इसमें आपने देखा होगा कई ऐसे महान लोग हैं जो भले ही जन्म नीचे जाति में हुए या गरीब परिवार से पैदा हुए, लेकिन उन्होंने काम इतने महान किए कि वो अपने कर्मों से महान बन गए और आज ही, आज भी हम उनके बारे में जानते हैं कि उन्होंने कितने महान काम किए समाज के लिए, देश के लिए, कि वो आज अमर हो गए। तो उनका बिल्कुल कहना ये बिल्कुल सही है कि जब हम ऊँचे कुल में जन्म लेते हैं तो हमें काम भी ऊँचे करने चाहिए, तभी हमारी प्रतिष्ठा होगी। और अगर हमने जन्म नीचे कुल में लिया है तो इससे हमारे ऊपर कोई, हमारी प्रतिष्ठा पर आँच नहीं आएगी। अगर हम काम अच्छे करें तो निचले निचले कुल में भी जन्म लेकर के हम महान बन सकते हैं।